नमस्कार दोस्तों। दोस्तों जैसा कि आप लोगों को मालूम है कि गरीब सवर्णों के लिए भी 10% आरक्षण की व्यवस्था भारत सरकार की तरफ से कर दी गई है और ये बहुत ही बड़ा कदम है, बहुत ही न्यायप्रिय और ऐतिहासिक कदम भारत सरकार द्वारा लिया गया है। हम सबको इसका स्वागत करना चाहिए, जिसमें गरीब सवर्ण भाइयों को, चाहे वो किसी भी जाति के हो, चाहे वो किसी भी कम्युनिटी के हों, जो भी अनरिजर्व थे, सबको 10% आरक्षण का लाभ मिलेगा। दोस्तों इसके पहले हमने एक वीडियो बनाई थी जिसमें हमने सुझाव दिया था या फिर निवेदन किया था भारत सरकार से कि आरक्षण की व्यवस्था ऐसी होनी चाहिए जिसमें हर एक व्यक्ति को जो भी आरक्षण के योग्य हो, चाहे वो किसी भी जाति का हो, चाहे वो सवर्ण हो, एससी हो, एसटी हो, सबको आरक्षण मिलना चाहिए, लेकिन सिर्फ जाति के नाम पर नहीं, आर्थिक आधार पर। तो उस वीडियो को अगर आपने अभी तक नहीं देखा है तो उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, उस वीडियो को आप देख सकते हैं। उसकी कुछ क्लिप्स इस प्रकार है। तो दोस्तों मैं सपोर्ट करता हूँ reservation, पर ये कास्ट बेस्ड नहीं होना चाहिए, ये होना चाहिए economy बेस्ड। अगर कोई परिवार गरीब है, वो एस सी एस टी हो, ओ बी सी हो या फिर general हो, सबको reservation मिलना चाहिए। क्या सभी general कैटेगरी के बच्चे अमीर होते हैं?
जरूरी नहीं है।
बहुत सारे general कैटेगरी के बच्चे ऐसे हैं जो दो टाइम की रोटी नसीब नहीं होती, जो दूसरों के घर काम करके अपना जीवन यापन कर रहे हैं। तो दोस्तों अब हम जानेंगे कि आरक्षण लेने के लिए क्या क्राइटेरियाज हैं, किन्हें किन्हें वो आरक्षण मिलेगा, किनको सरकार ने गरीब सवर्ण की श्रेणी में रखा है। तो दोस्तों इन सब के बारे में हम चर्चा करेंगे इस छोटे से इंट्रो के बाद। तो दोस्तों जो 10% गरीब सवर्णों को आरक्षण देने की बात सरकार ने कही है, जिस, जिसका संविधान में संशोधन करने जा रही है सरकार, तो यह आरक्षण हर एक कम्युनिटी को, चाहे वो मुस्लिम हो, मुस्लिम में जो उच्च वर्ग है जैसे पठान हुए, खान हुए, क्षत्रिय हो, ब्राह्मण हो, भूमिहार हो, श्रीवास्तव हो, या फिर जैन धर्म माइनॉरिटीज़ में, या क्रिश्चियन हो, जो भी अनरिजर्व्ड है, हर एक व्यक्ति को जो गरीब है उसको ये आरक्षण का लाभ मिलेगा। ये लाभ नौकरियों में, सेवाओं में और शिक्षा में मिलेगा। अब हम जान लेते हैं कि ये लाभ पाने का क्राइटेरिया क्या है। इस लाभ के लिए सबसे पहले आपके परिवार की सालाना आमदनी 8 लाख रुपए या 8 लाख रुपए से कम होनी चाहिए। दूसरी चीज़, अगर आप अर्बन एरिया में रहते हैं, शहरी क्षेत्र में रहते हैं और आपने फ्लैट लिया हुआ है, तो उस फ्लैट का क्षेत्रफल 1000 स्क्वायर फीट या अगर आपका मकान है तो वो मकान 100 गज से कम का होना चाहिए। अगर अधिक का है तो आप इस आरक्षण का लाभ नहीं ले सकते। तीसरी चीज़, अगर आप ग्रामीण क्षेत्र में रहते हैं तो आपकी कुल खेती योग्य ज़मीन पाँच एकड़ से कम होनी चाहिए। आप उसको कैलकुलेट कर सकते हैं। और अगर आपका मकान है तो वो मकान 200 गज से कम का होना चाहिए। तो दोस्तों, इस आरक्षण की एक और खासियत है कि ये जो है बाकी आरक्षण से, जैसे ओबीसीज को आरक्षण 27 परसेंट है, एस सी एस टीज को जो आरक्षण है उनको बिना डिस्टर्ब किए, उनमें बिना बदलाव किए दिया गया है। जैसे उनका उनचास दशमलव पाँच प्रतिशत आरक्षण था तो उसमें बिल्कुल भी छेड़छाड़ नहीं की गई है, यह उसके अतिरिक्त आरक्षण दिया गया है। तो इसमें किसी को किसी प्रकार की परेशानी नहीं होनी चाहिए, सबको इसका स्वागत करना चाहिए, सबको इसका सपोर्ट करना चाहिए। और ये अगर आप इस आरक्षण की श्रेणी में आ रहे हैं, आपको इससे लाभ हो रहा है तो ये वीडियो लाइक कर दें। दोस्तों, इस आरक्षण की नीति को लेकर बहुत सारे भ्रम समाज में फैल गए हैं, बहुत सारे कुप्रचार हो रहे हैं, तो इसको पाले नहीं, आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि ये जानकारी ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंच सके। और अगर आपको ये वीडियो ज़रा सी भी लाभप्रद लगी तो इस वीडियो को लाइक करें और अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं ऐसी ही वीडियोज़ लेके आता रहता हूँ। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखें। नमस्कार।